अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आपको teera जो होता है इसका फार्मूला बताने वाला जा रहा हूँ। जो teera हमारा कॉलर वाला होता है, बोट नेक होता है, जो गला डीप होता है, मतलब कॉलर वाले से लेके चार इंच तक और फिर उसके बाद में पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह इंच तक इन गलों में किस तरीके से हम teere की कटिंग करेंगे, तो मैं ये आज आपको समझाऊंगा। तो इसको सीखने के लिए वीडियो को आप एंड तक देखें। और दोस्तों अगर आप मेरे चैनल में नए आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिलती रहे। और दोस्तों अगर आपको मेरे पैटर्न चाहिए तो मेरे पैटर्न आप ले सकते हैं, तो स्क्रीन पर जो नंबर दिया गया है उस पर आप मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों अब करते हैं हम वीडियो को शुरू। तो ये देखिए दोस्तों, ये मैंने कपड़ा ले लिया है, ये आधा मीटर कपड़ा लिया है, मैंने ज़्यादा नहीं लिया क्योंकि इसमें कपड़ा जो हमारा ये ख़राब हो जाएगा, हमने इसलिए आधा मीटर लिया है। अब ये देखिए teera जो मैंने नापा है, इसमें जो बॉडी का मेजरमेंट है वो साढ़े चौदह इंच है। तो साढ़े चौदह जैसे आगे इसके लिखा हुआ है मैंने चार इंच, मतलब कॉलर वाले से लेके चार इंच तक गला, जो जीरो साइज़ से चार इंच तक गला बोलते हैं, उसमें किस तरीके से हम कटिंग करेंगे। उसके बाद में पाँच और छः में कितना teera कम करेंगे, फिर सात और आठ में कितना teera कम करेंगे, नौ और दस में कितना teera कम करेंगे, ग्यारह और बारह में कितना teera कम करेंगे, ये हम आपको बताएंगे आज। तो इसको सीखने के लिए आप वीडियो को एंड तक देखें। और ये दोस्तों देखिए, ये छोटी छोटी टिप्स होती हैं और ये बहुत काम की चीज़ें होती हैं। तो देखिए इसको इस सबसे पहले हमें क्या करना है, एक ये निशान लगाना है इस तरीके से। ये देखिए अभी मैं teera समझाऊंगा, आने वाली कोई वीडियो में मैं आपको आर्मोल किस तरीके से निकाला जाता है वो भी बताऊंगा, ठीक है। तो अभी मैं फ़िलहाल इसमें मैं देखिए जैसे कॉलर वाला होता है उसके हिसाब से हम निशान लगा लेते हैं, अंदाज़न ऐसे ही अभी लगा रहे हैं ताकि हमारे निशान लगे हुए हैं तो निशान लगे हुए ना थोड़ा सा एक अच्छा सा लगता है कि हाँ ये निशान लगे हैं। ये देखिए अब हमारा साढ़े चौदह इंच हमने teera जो है नापा है। अब teera किसे बोलते हैं और किस चीज़ को बोलते हैं, ये चीज़ इधर दिखाओ। देखिए जैसे ये जो हड्डी होती है यहाँ की, ये हड्डी से और ये दूसरी हड्डी होती है यहाँ तक, इसको बोलते हैं teera और shoulder भी बोलते हैं, दोनों चीज़ बोलते हैं। तो ये नापा जाता है इस तरीके से, यहाँ से देखिए आता है ये इस हड्डी से यहाँ पे इस तरीके से नापेंगे। नापने के बाद में ये आपने जो नापा है जैसे साढ़े चौदह इंच है, इसमें हमें हल्का सा लूज करना पड़ता है, मतलब जो मार्जिन लेना पड़ता है, तो आधा इंच हमें मार्जिन लेके चलना पड़ता है क्योंकि कपड़ा जो होता है वो थोड़ा सा खिंच जाता है। तो इस तरीके से हमारा जो साढ़े चौदह इंच है ये हम सबसे पहले जो है वो कॉलर वाले की कटिंग कर रहे हैं। तो साढ़े चौदह और इसमें हम आधा से पौना इंच एक्स्ट्रा करेंगे, जो हमारा दबाव इसके अंदर आ जाएगा। आप अगर दबाव ज़्यादा लेते हैं तो थोड़ा सा ज़्यादा करके डाल दें, यहाँ पे मार्जिन रख देंगे। तो देखिए हम इसमें आधा इंच का मार्जिन ले रहे हैं तो हमारा हो जाएगा ये पंद्रह, और पंद्रह का आधा जो होगा वो होगा साढ़े सात इंच। तो इस तरीके से साढ़े सात इंच का ये निशान लगाएंगे और साढ़े सात का ही इस तरीके से ये निशान लगाएंगे। चेस्ट का निशान आपका जो भी है हम इसमें लगा लेते हैं बीस इंच का, इसलिए उन्नीस इंच का।
ये आ जाएगा हमारा, ये निशान आ जाएगा उन्नीस इंच का। अब ये हमें ये वाला निशान और ये वाला निशान कॉलर वाले में बिल्कुल सेम लगाना है। देखिए इस तरीके से, ये देखिए इस तरीके से, और उसके बाद में इसकी कर देनी है यहाँ से जो ये गुलाई करते हैं इसकी अगर यहाँ से गुलाई आप करेंगे तो ये बैक की गुलाई हो जाएगी। फ्रंट की गुलाई करने के लिए आपको जो हमने ये वाला निशान जो लगाया है यहाँ से आपको एक इंच इस जगह पे इधर को डाउन करना है अंदर की साइड में, कॉलर वाले में ही करना है डाउन इस तरीके से। देखिए यहाँ पे, और ये निशान जो है जो हमने कॉलर का ये, ये shoulder का जो निशान लगाया है यहाँ पे, इसको इस तरीके से ये ऐसे करके निशान लगाएंगे तो ये इतना अंदर आ जाएगा। कोई ज़्यादा ही जिनकी यहाँ पे ये जगह जो होती है, ये दिखाना है यहाँ पे, ये जगह अगर ज़्यादा ही कम आती है तो आप उसको नाप लें, नापने के बाद में भी रख सकते हैं। तो जो हमने ये यहाँ पे एक इंच कराया आप उसमें सवा इंच भी ले सकते हैं। इससे ज़्यादा करेंगे तो बहुत ज़्यादा कम हो जाएगा, टाइट होने का डर रहता है। तो एक से सवा इंच आप इस तरीके से कॉलर वाले में कर सकते हैं। अब ये देखिए जितना हमें ये डाउन करना है उस तरीके से इसको कर लेंगे। और ये जो teera जो हमने ये निशान जो लगाया ये सीधा वाला, ये जो यहाँ से अगर आपको बिल्कुल फिटिंग चाहिए, यहाँ से अगर थोड़ा सा कुछ लोग लूज पहनते हैं तो आपको ये चीज़ बढ़ानी पड़ेगी। यहाँ पे अगर लूज पहनते हैं तो आधा इंच यहाँ पे बढ़ाते हैं, अगर लूज नहीं पहनते हैं तो ये बैक की गुलाई भी जी इस तरीके से कर देंगे। देखिए इसी वाले पे जो teere का ये निशान है सेम इसी पे कर देंगे। देखिए मैं पहले इसको काट देता हूँ क्योंकि ये डबल में कपड़ा है, फिर हम आपको जो गले हैं उसमें और समझाएंगे आपको। देखिए इस तरीके से ये, ये कटिंग करेंगे। ये एक अंदाजे के लिए ये निशान लगा लेता हूँ ऐसी। ये देखिए अब इस तरीके से ये जो निशान हमने ये लगाया है यहाँ से और इसको कटिंग कर लिया, ये हमारी बैक की कटिंग पूरी हो गई। अब हमें इस तरीके से दो पल्ले होते हैं तो एक पल्ला निकाल देंगे। फिर हम ये देखिए इस तरीके से इसको देखिए कटिंग करेंगे। अभी मैं आपको इसमें आर्मोल का बिल्कुल भी नहीं समझा रहा हूँ, सिर्फ teere का ही समझा रहा हूँ। तो देखिए इसको हम इस तरीके से ऐसे ये कटिंग करेंगे। ये देखिए इस तरीके से ये हमारा हो गया कॉलर वाला। अब ये देखिए एक बार इसको खोल के दिखाते हैं ऐसे करके। ये कॉलर वाला जो होता है इस तरीके से जो हमने ये यहाँ से नापा है, तो जब इसको इस तरीके से बनाया जाता है तो ये यहाँ से बिल्कुल कोई खिंचाव नहीं आता है, ये बिल्कुल एकदम ऐसी बैठता है, एक्यूरेट बिल्कुल सेम ऐसी बैठेगा। तो आपको यहाँ पे अगर आप कम काट देंगे तो ये चीज़ खींचने लगेगी, तो खींचेगी, तो अगर ये खींचती है ना जब पहनने के बाद में फिर यहाँ पे झोल आने लगती है कई बार। तो इस तरीके से आपको पूरा ये काटना है। अब ये देखिए ये तो हो गया आपका कॉलर वाला। अब इसी में आ जाता है आपका ए जीरो, एक इंच, दो इंच, तीन इंच और चार इंच। उसमें जो आप कटिंग करेंगे, जैसे जीरो साइज़ का जो होता है, जीरो साइज़ इसी को बोलते हैं कॉलर वाले को, क्योंकि उसमें जीरो मतलब ही इतना होता है कि जीरो भी उसमें कोई कटिंग करनी ही नहीं है, तो ये कॉलर वाला ही होता है। एक इंच में भी आप करेंगे उसमें भी कोई कटिंग नहीं होगी ज़्यादा, तो ये यहाँ से खिंचाव नहीं आएगा, उसमें भी आपको इतना ही काटना है। दो इंच में भी इतना ही काटना है, तीन इंच में भी इतना ही काटना है। और अगर आपका जब चार इंच आ जाता है तो चार इंच में जो आपको कटिंग करनी होती है, तो चार इंच के अंदर आपको एक चीज़ करना पड़ता है। जैसे चार इंच हमारा इस तरीके से यहाँ से देखिए जो लेंगे ये यहाँ पे आता है, देखिए इस तरीके से। अब ये इस तरीके से लेने के बाद में गला जो ब्रॉड हमने रखना है उसी तरीके से रख लिया, ये देखिए यहाँ से। अब इसको हम इस तरीके से देखिए यहाँ से काट देते हैं, क्योंकि काट दूंगा तो ज़्यादा समझ में आएगा। ये देखिए इस तरीके से। अब ये देखिए जो चार इंच का गला हमने ये काटा इस तरीके से, ये बैक का है, ठीक है। फ्रंट का तो नॉर्मल जो गला कटते हैं पाँच इंच छः इंच से कम कोई गला होता ही नहीं है। तो ये इस तरीके से भी अगर चार इंच का गला हमने काटने के बाद में, अब हमने देखिए जो teera पंद्रह इंच काटा था, तो ये देखिए इसमें आधा इंच इस तरीके से ये हमारा ये बढ़ गया, यहाँ से चार इंच गला काटने से साढ़े पंद्रह इंच हो गया, ठीक है। तो हमें आधा इंच अगर मार्जिन लेना है तो अगर हमने चौदह इंच साढ़े चौदह इंच teera नापा है, ठीक है, तो हमें साढ़े चौदह इंच ही काट देंगे, तो ये हमारा कटने के बाद में पंद्रह इंच पूरा हो जाएगा, आधा इंच ये चार इंच गले में फैल जाता है, ठीक है। अब इसी तरीके से आप आ जाइए, तो इसमें तो हमें क्या करना है, जैसे जो चार इंच गला काटेंगे हम, तो चार इंच वाले में जो डीप गला होगा हमारा बैक से, उसके अंदर जितना हमने teera नापा है हमें बिल्कुल उतना ही काटना है, उसमें कोई एक्स्ट्रा नहीं करना है। अब आ जाते हैं हम पाँच और छः पे। पाँच और छः इंच का जो हमारा गला होता है बैक का, उसके अंदर जो हमें teera लेना होता है, जैसे कि हमारा ये साढ़े चौदह इंच है, तो साढ़े चौदह है, इसमें हम करेंगे डेढ़ इंच कम, तो हम teera काटेंगे तेरह इंच। देखिए इस तरीके से ये निशान लगाएंगे, ये देखिए ये तेरह इंच का ये निशान लगाएंगे इस तरीके से। तेरह इंच का आधा हो गया साढ़े छः, तो देखिए इसको इस तरीके से काटेंगे। पहले हम teera ही काट देते हैं, ये देखिए इस तरीके से। अब हम इसका काटते हैं गला, गला हम काट लेते हैं इसका छः इंच वाला, पाँच और छः इंच में इस तरीके से आता है। देखिए अब ये देखिए जैसे इस तरीके से हमने छः इंच गला काट दिया। अब इसको इस तरीके से खोलेंगे और इसको इस तरीके से रखेंगे ऐसे करके, तो ये देखिए ये बनने के बाद में जैसे हमने काटा है तो ये इस तरीके से यहाँ से, क्योंकि ये जगह आ गई यहाँ पे, ये गला बिल्कुल इसके पास में आ गया, तो हल्का सा ये इस तरीके से देखिए फैलेगा। इतना जब आप बना लेंगे तो ये बनने के बाद में देखिए इस तरीके से फैलेगा। तो ये फैलने के बाद में देखिए ये बिल्कुल एकदम साढ़े चौदह इंच आ रहा है यहाँ पे इस तरीके से। तो छः इंच वाले में आप डेढ़ इंच कम करेंगे और इसी तरीके से आपका गला आ जाता है पाँच से छः इंच में डेढ़ इंच कम करेंगे और इसी तरीके से गला आपका आ जाएगा सात से आठ इंच। तो सात से आठ इंच गला जो आएगा आपका, इसमें आपको करना है ढाई इंच कम, मतलब यहाँ से ढाई इंच कम करना है आपको सात और आठ इंच वाले गले में। ये ढाई इंच कम करना है आपको, माइनस करना है इस तरीके से, ठीक है। तो आपका बिल्कुल एकदम teera सही आ जाएगा। जैसे कि अभी हमारा ये साढ़े चौदह इंच teera है और ढाई इंच यहाँ से कम कर देंगे तो हमें काटना है यहाँ से बारह इंच पे, मतलब बारह इंच का आधा होगा छः इंच, ठीक है। अब इसी तरीके से आपका ये सात और आठ हो गया, अब नौ और दस हो गया। नौ और दस के अंदर आपको इस चीज़ को ढाई की जगह कर देना है तीन इंच, इसको कट कर देना है यहाँ से, मतलब नौ और दस में आपको माइनस करना है तीन इंच। तो आपका teera साढ़े चौदह इंच है ये, अब इसमें से तीन इंच कर देंगे तो ये आपका बच जाएगा साढ़े ग्यारह इंच। तो आपको साढ़े ग्यारह का निशान लगाना है, मतलब पौने छः इंच। अब इसी तरीके से आपका दस, नौ और दस हो गया, ग्यारह और बारह इंच हो गया। ग्यारह और बारह इंच का जो गला आएगा उसके अंदर भी आपका तीन इंच ही माइनस होगा, तो इसको भी आप पौने छः इंच से काटें। और अगर कोई शिकायत देता है आपको कि हमारा थोड़ा teera गिरता है तो उसमें आप थोड़ा सा और ज़्यादा काट सकते हैं, तो साढ़े तीन इंच माइनस कर देंगे। तो साढ़े तीन इंच कर देंगे चौदह में से, तो ये रह जाएगा ग्यारह इंच। ग्यारह का हो गया हमारा साढ़े पाँच इंच। साढ़े पाँच इंच से कम teera नहीं काटें, क्योंकि साढ़े पाँच से कम जितना भी काटेंगे फिर ये चीज़ जो फैलेगी ना इस तरीके से, वो बहुत दिक्कत देती है। जिस तरीके से मैं अपनी बुटीक पे खुद बनाता हूँ और जो मैं कपड़े आते हैं मैं जिनको सब कस्टमर को बना के देता हूँ, मैं इसी तरीके से बनाता हूँ। तो आप इस तरीके को फॉलो करें तो इंशाअल्लाह आपको देखिए बहुत सारी मदद मिलेगी और आपकी बहुत सारी परेशानियाँ भी दूर होंगी कि जो teera गिरने की या वैसे करने की। अगर उसके बाद में भी अगर कोई चीज़ ऐसी आती है तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं और फ़ोन नंबर दे रखा है, आप फ़ोन भी करके पूछ सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो आपको कैसी लगी, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।